हेलो दोस्तों मैं गौरब राज शौहान फिर से आपके सामने एक वीडियो लेकर के आया हूं और आज के वीडियो में जो मैं बताने जा रहा हूं बहुत सारे हमारे जो दोस्त हैं वो कमेंट्स के थूरू कॉल के थूरू पूछते थे कि सरकुछ ऐसा वीडियो हमें दिया ज जो LCD screen पे हम लोग as a smart board work करें and there is no need of any projector जैसे पहले हम लोग interactive smart board देते थे या दे भी रहे हैं बहुत लोग यूज करते हैं उसमें हमें projector की जुरत पढ़ती है बट आज जो आपको बता रहे हैं यह इस पे यह जो है यह LCD screen है और इस तरह के screen पे use करने के लिए as a smart board there is no need of any projectors और यह बहुत ही बड़े और advanced technology है जो आज आपके सामने हम लेकर के आए हैं और आसा है आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपके लिए बहुत अच्छे से video लाते रहेंगे बस एक like, subscribe और share करते रहेगा इस तरीके से हमें motivate करते रहे हैं अच्छे अच्छे videos लाएंगे आपके लिए आगे मैं बस यहां में बताने जा रहा हूं उससे पहले मैं दिखा दू यह जैसा कि आपको दिख रहा है यह एक styler pen है जो हम लोग यह LCD screen के लिए यूज करते हैं और यह जो आपको दिख रहा है यह LCD screen है मैं अभी इस company के brand के बारे में कुछ आपको नहीं बता कि किसी company का ऐसा होगा कि मैं branding कर रहा हूँ, promotion कर रहा हूँ, इसलिए मैं इसलिए मैं इसलिए कोई भी LCD screen हो, कोई भी TV हो, कोई भी इस तरीके का आपके पास अगर object है उसको हम लोग as smart board यूज कर सकते हैं इसको यूज करने के लिए एक छोड़ा सा हमारे पास portable device है बहुत ही इसलिए, after calibration, this is the first appearance, यह बस आता है और इसको यूज करना है, जैसा हमारे पीसलिए वीडियो में भी देखा होगा, कुछ टूल्स ऐसा ही होगा, वही टूल्स है, बड़ इसको मैं यूज करके दिखा देता हूँ, और यह देखे, मैं कुछ अलफाबेट्स लिख रहा हूँ यह अपको दिख रहा होगा, A, B, C, D, E, F, G, H, मैंने तो यह ऐसे अलफाबेट्स लिखे हैं, फॉंट्स को अगर पतला मोटा करना है, मतलब अपने हिसाब से जो भी फॉंट्स अडजस्ट करना है, यह फॉंट के लिए था, मैंने यहां से फॉंट लिया, और मैं अब जो वाट्स यूर नेम, यह आपको दिख रहा होगा, वाट्स यूर नेम, कुछ अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो तो थोड़ा से उस पर ध्यान नहीं है, और यह जो है, यहां से हम लोग पैन का और जैसा कि मैंने पहले बोला था, बैग्राउंड बोर्ड का चेंज कर सकते हैं, पैन का अभी मैंने कलर चेंज किया, और कुछ एक इस टाइप का, आपको मैं चीजे बना रहा हूँ, दिख रहा है, तो इस तरीके से अलग-अलग पैन का कलर यूज कर सकते हैं, और बहुत सारी वैसी फंक्शनलिटी, वैसी फीचर्स हैं, जैसे कि अपने स्मार्ट के बारे में जानते हैं, वो सारे फीचर्स और टूल्स हैं, और जो कि हम लोग इसमें यूज कर सकते हैं, जैसे कि अगर निक्स पेज लेना है, मैंने इस टूल्स को टच किया, और प्रिवियस पेज को देखना है, मैंने यहां टच किया, प्रिवियस पेज है, नया पेज ज उसके लिए मैंने यूज किया right angle triangle है, यह right angle triangle बनेगा, यह इस तरीके का चीज है, और पाकी tools के functions के बारे में तो मैं अपने video में बता रक्खा हूँ, यह हमारे previous video में भी आप देख सकते हैं, और इससे कुछ advanced features वाले भी हमारे पास हैं जिस tools में बहुत सारे advanced features हैं, वो video मैं ब व्हें आपको आलग से कुछ उसके लिए पीड करना हो अगर आप यह लेना काते हैं. यह हम लोग प्रॉवाइड भी करते हैं. यहां से हमारे पहले भी बोला था, ने-चे नमबर हमाराँ चल रहा होगा. आप उस number पर call कर सकते हैं, comments कर सकते हैं, mail कर सकते हैं जैसे भी आपको चीए WhatsApp number होगा, WhatsApp भी कर सकते हैं जो नीचे हमारा चल रहा होगा तो यह जो advanced इसका कुछ जो बताएंगे जो tools है उसके लिए कोई अलग से पैसा नहीं देना है जो भी मैंने basics दिखाया है, इसका कुछ advanced features जो है मैं बाद में बताऊंगा but same price पे होता है, ऐसा नहीं कुछ अलग से उसके लिए करना है एक बार फिर से मैं बता दूँ इसके लिए आपको क्या करना है एक LCD screen लेनी है, according to your needs हमने एक portable device देना है, जो overhead लगा हुआ है, यह एक pen है there is no need of any projector, और यह जो है, एक HDMI cable के थूँ आपके CPU यह computer में लगा हुआ है बस इतना ही गनना है, और यह है, कुछ लोग को लगता था कि हम board ले रहे हैं, kit ले रहे हैं, projector ले रहे हैं इसमें बहुत सारा cost लग जा रहा है, और बहुत सारा problems है, एक projector को manage करो, इसको करो इसमें there is no need of projector, जो projector लगता था, वो projector हट गया है आसा है, one second आप से request करता हूँ, आप like कीजे, subscribe कीजे, share कीजे जितना ही आप करेंगे, हमारे लिए हम भी बहुत motivate होंगे और आपको आगे अच्छा से अच्छा technology ये बारे में चीजे जो है वो बताएंगे, thank you, thank you everyone